नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। BPSC शिक्षक भर्ती 3.0 TGT social science का ये history का पेपर है और इसका एग्जाम हुआ था 21 जुलाई 2024 को और ये सेट ई है। तो प्रोविजनल Answer key, जो ऑफिशियल Answer key आया है उसमें प्रोविजनल Answer key के अनुसार आपको आंसर बताया जा रहा है। अगर आपको लगता है कि इसमें कोई क्वेश्चन गलत है तो आप कमेंट में उसका आंसर दे सकते हैं, प्रश्न नंबर और कमेंट। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो केवल history वाला हम लेंगे, उसी तरह आपका इकोनॉमिक्स का बनेगा वीडियो, TGT बिहार शिक्षक भर्ती का, पॉलिटिकल साइंस का और जियोग्राफी, यानी सोशल साइंस में ये चारों पार्ट का रहेगा। तो आज history का जो है क्वेश्चन आपको आंसर बताएंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन शुरू होता है, हड़प्पा सभ्यता को किस ऐतिहासिक चरण में रखा जा सकता है? इसका जो आयोग द्वारा आंसर दिया गया है वह बी सही है, आध इतिहास में। दो दूसरे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सिंधु घाटी स्थल सुतकांगेडोर किस नदी के मुहाने पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, दास्क नदी पर। दास्क है, दासक दिया है यहाँ पर। तीसरे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सिंधु घाटी स्थल हुलास भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। चौथे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, यूनानी साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को किस नाम से वर्णन किया गया है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, सेंड्रोकोटस के नाम से, सेंड्रोकोटस। पांचवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस यूनानी लेखक ने कहा है कि एरियाना प्रदेश चंद्रगुप्त मौर्य को विवाह में दिया गया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, स्ट्रेबो द्वारा। छठे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अशोक को बुद्ध धर्म में दीक्षित करने का श्रेय किसे श्रेय किसे है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, उपगुप्त को। सातवें नंबर क्वेश्चन देखिएगा, अशोका ने अपने शासन के किस वर्ष में बोध गया की यात्रा की थी? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, दसवें वर्ष में। किस वर्ष में? दसवें वर्ष में। आठवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस लघु शिलालेख में अशोक ने अशोका ने त्रिरत्न बुद्ध, धम्म और संघ में अपना विश्वास प्रकट किया है? इसका आंसर हो जाएगा ए, भाब्रू अभिलेख में। नौवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मौर्य प्रशासन में संग्रहण के अधीन कितने गांव आता था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, दस गांव आते थे। दस नंबर क्वेश्चन है, कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में कितने प्रकार के गुप्तचरों का वर्णन है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, दो प्रकार के।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मौर्य काल में मुद्राओं के परीक्षण की जिम्मेदारी किसकी थी? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ग्यारह का आपका सी, रूपदर्शक। बारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मौर्य शासन में हिंदी के किस महीने से वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, आषाढ़, आषाढ़ में। तेरह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मौर्य काल में किसने नागार्जुनी पहाड़ी पर कुछ गुहा विहार का निर्माण करवाया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी, दशरथ ने। चौदह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के मध्य संघर्ष का वर्णन करने वाला ऐहोल अभिलेख के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा रवि कीर्ति। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, हर्षवर्धन का सेनापति कौन था जिसने उसे सिंहासनारोहण हेतु उसे उत्साहित किया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, सिंहनाद। पंद्रह का बी होगा सिंहनाद। सोलह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, चीनी लेखक के अनुसार किस वर्ष हर्ष ने मगध राज की उपाधि धारण की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सोलह का बी, छः सौ इकतालीस। सत्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, ह्वेनसांग के अनुसार हर्ष ने बिहार के किस स्थान पर एक पीतल का बिहार बनवाया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, नालंदा में। अठारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, कितने महीनों तक ह्वेनसांग नालंदा में ठहरा और अध्ययन किया था? इसका आंसर हो जाएगा ये उपयुक्त में से कोई नहीं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, गुप्त काल में नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ये उपयुक्त में से कोई नहीं। कुमार गुप्त ऑप्शन में नहीं दिया है तो उपयुक्त में से कोई नहीं। बीसवें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सर्वप्रथम किस चोल शासक ने सिंघल नरेश महेंद्र पंचम को उसकी धरती पर पराजित किया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा राजराज प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिएगा, किस चोल शासक ने गंगईकोंड चोलपुरम नामक एक नई राजधानी की स्थापना की थी? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, राजेंद्र प्रथम। बाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, किस चोल शासक ने अपने राजधानी राजेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बाईस का बी, राजराज प्रथम ने। तेईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस चोल शासक को समकालीन लेख में चोल नारायण कहा गया है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, राजराज प्रथम को। चौबीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सर्वप्रथम इल्तुतमिश को कहाँ का गवर्नर बनाया गया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, ग्वालियर का। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस स्थान पर इल्तुतमिश ने गजनी के ताजुद्दीन यल्दौज को बुरी तरह पराजित किया एवं बंदी बना लिया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा पच्चीस का ए, तरायन के युद्ध में।
26 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इल्तुतमिश को खरीदने में कुतुबुद्दीन को कितना खर्च करना पड़ा था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, एक लाख जीतल। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस वर्ष बगदाद के खलीफा ने इल्तुतमिश को मान्यता प्रदान की? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, बारह सौ उनतीस ईस्वी में। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। उनतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, दिल्ली सल्तनत के इतिहास में किस अवधि को चालीसा का शासन काल माना जाता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी, बारह सौ छत्तीस से छाछठ। तीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस सुल्तान के अधीन नायब माली ममलिकात का नया पद सृजित किया गया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा तीस का आपका बी, मुइजुद्दीन बहरम शाह के समय। इकतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिएगा, दिया है दिल्ली सल्तनत कालीन इतिहास में सर्वप्रथम नायब ममलिकात कौन बना था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इकतीस का आपका सी, एतगिन बना था, इख्तियारुद्दीन एतगिन। बत्तीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, गयासुद्दीन बलबन का मूल नाम क्या था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बत्तीस नंबर क्वेश्चन का बी, बहाउद्दीन। तैंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, नाइब ए ममलिकात के पद पर बलबन को हटाकर किसको बहाल किया गया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी, इमादुद्दीन रेहान को, तैंतीस का बी। चौंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बलबन ने अपने सहधर्मिक को आज्ञाकारी बनाने हेतु सिक्कों पर क्या खुदवाया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका चौंतीस का ए, नासिर अमीर अल मोमनीन। पैंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, ममलुक दास वंश का अंतिम शासक कौन था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, कैकुबाद। छत्तीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस राजपूत शासक के दरबार में अकबर का जन्म हुआ था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका छत्तीस का बी, राणा बीरसाल के। सैंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, किस स्थान पर अकबर का राज्यारोहण हुआ था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, कालानौर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिएगा, अकबर का अंतिम विजय किस पर था? यहाँ पूछा जा रहा है अकबर का अंतिम विजय किस पर था? गुजरात, सिंध, असीरगढ़। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी आपका असीरगढ़ में। उनतालीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अकबर ने महजर की घोषणा किस वर्ष की? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, पंद्रह सौ उन्यासी में। चालीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अकबर ने बुलंद दरवाजा कहाँ बनवाया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से कोई नहीं।
इसके बाद आपका जो है जियोग्राफी वाला क्वेश्चन आ जाता है, तो इतिहास का इसमें केवल लिया गया क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं TGT ज्योग्राफी का साल पेपर लेकर।